Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi creative channel में आप सभी को मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, वह है kitchen tips. तो बहुत सारे kitchen tips आपके साथ शेयर करने वाले हो, खासकर ये बोतल से लेके। तो ये बोतल का kitchen tips है जो बहुत ही कमाल का है गाइस, और इतना अच्छा टिप्स आपको मैं शेयर करूँगी, इतना अच्छा आइडिया शेयर करने वाली हूँ कि Diwali ki Safai कर रहे हो, साथ साथ आप कपड़ों को भी ऑर्गेनाइज करके रख रहे हो, तो इनको छोटी सी स्पेस में किस तरह से ऑर्गेनाइज करके रखे, और भी ढेर सारे साथ ही साथ आपको kitchen tips शेयर करूँगी, सभी आपको बहुत ज़्यादा काम के लगने वाले हैं, तो बने रहेगा वीडियो में। तो चलो स्टार्ट करते हैं tip number one. Tip number one है वह है मांग टीका से लेके। कई बार क्या होता है कि हमारे पास मांग टीका नहीं होता और इस तरह की रिंग सभी के पास होती है, मोटी वाली रिंग जो उंगली में हम पहनते हैं वैसी रिंग ज़्यादातर सभी के पास होती है। तो इसको आप एक मोली के धागे में पिरो लीजिए और फिर बाद में एक सेफ्टी पिन की मदद से और आप क्या करिए इस तरह से ये बना सकते हो। बहुत ही अच्छा सा मांग टीका बन के रेडी हो जाएगा गाइस, एक बार आप ट्राई करके देखिएगा। और इसको बिल्कुल सीध में इस तरह से लगा लीजिएगा। जैसे मैं करवा चौथ पे सजी थी तो मेरे पास मांग टीका नहीं था, तो मैंने इस तरह से एक बहुत ही अच्छा सा आइडिया मैंने शेयर किया आपके साथ और मेरे भी काम आया, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके भी काम आए, क्योंकि Diwali पे यदि आपके पास इस तरह की जो गोल वाले बोले टाइप के होते हैं ना, वो कई लोगों को बहुत पसंद होते हैं, मारवाड़ी टाइप के, तो इस तरह की रिंग सभी के पास होती है, तो उसको आप इस तरह से बोले के रूप में भी एक तरह से यूज ले सकते हो, रिंग है उसको, तो इस तरह से बहुत ही अच्छा सा एक मांग टीका बन के रेडी हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ बहुत ही काम की आई होगी आपको ये टिप। अब है नेक्स्ट टिप है वह है नींबू से लेके। नींबू हम सभी घर में यूज करते हैं, तो ये ढेर सारे नींबू है ना जो मैं घर में यूज ले रही थी और मैंने फेंका नहीं था बिल्कुल भी, तो इन्हों को मैं संभाल के रखी हूँ और इसको मैं क्या करने वाली हूँ, किस तरह से काम लेने वाली हूँ, मल्टीपर्पज़ से मैं काम लेने वाली हूँ। तो ये पानी में मैंने डाल दिए पूरे छिलके, नींबू के छिलके बहुत ही काम आने वाले हैं गाइस, तो फेंके ना, ये बहुत ही कमाल के होते हैं। और इसमें मैंने डाल दिया थोड़ा सा कोलगेट और फिर डाल दिया मैंने इसमें बेकिंग मतलब जैसे डिटर्जेंट पाउडर और फिर मीठा सोडा और फिर लास्ट में मैं इसमें डाली हूँ नमक। तो नमक मैं सूट करना भूल गई थी, इसलिए आपको बता रही थी, इतना नमक मैंने इसमें डाला था। तो ये सब चीज़ें इसमें डाल देनी है, तो ये बहुत ही अच्छा सा सॉल्यूशन बन के रेडी होने वाला है। और ये गैस है इस पर मैं रखने वाली हूँ, और गैस देखिए मेरा कितना गंदा नज़र आ रहा है, तो इसको भी मैं साफ़ करूँगी। तो Diwali ki Safai सभी के घर में चल रही होगी, तो मैं किचन पूरा साफ़ करने वाली हूँ, इसलिए ये सॉल्यूशन मैं बना रही थी। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी शेयर किया जाए। तो ये सॉल्यूशन बना के आप रख लोगे ना, तो आप किचन साफ़ करने जा रहे हो ना, तो आपका किचन चमक उठेगा, इतना अच्छे से साफ़ हो जाएगा। तो ये उबाल आ गया था, उबाल आके उफन गया था, तो मेरे को मैं बाहर चले गई थी थोड़ी देर के लिए, इतने में ही उफ-, उफन के और बाहर आ गया था। तो कोई ना उफन गया तो कोई ना, क्योंकि ये मैं ऐसे भी साफ़ करूँगी गैस को, तो इसको मैं वो जो उफना था ना उसी से साफ़ किया, एक्स्ट्रा मैंने बिल्कुल भी यूज़ नहीं लिया है, उसी से मैंने इस गैस को साफ़ कर दे रही हूँ।
तो एक बार तो इस तरह से इसको साफ़ करके और फिर बाद में गीले कपड़े से पोंछ लेना है। गीले कपड़े से एक बार इस तरह से पोंछ लेना है और इसके बर्नर को भी निकाल के अच्छे से धो लेना है, क्योंकि ऐसे भी इन पर दूध दूध ये उफनता रहता है तो ये जाम से हो जाते हैं, ज़्यादा गैस खर्च होती है हमारी। फिर दोबारा से गीला कपड़ा करना है और गीला कपड़ा करके दोबारा से साफ़ करना है और साफ़ करके और एक सूखा कपड़ा लेना है, बिल्कुल सूती कपड़ा, और उससे साफ़ कर लीजिएगा, आपका जो गैस स्टोव है ना बिल्कुल चमक उठेगा। तो देख सकते हो गाइस, ये मेरा गैस स्टोव किस तरह से चमक उठा है और इसके बर्नर है वो भी मैंने धोने के लिए इसमें डाल दिए, डिप करके थोड़ी देर के लिए मैंने डाल दिए थे। अब मैं इनको निकालूंगी और इनको भी धो लूँगी बर्नर को। तो ये पानी है ना मल्टीपर्पज़ से मैं काम लेने वाली हूँ, गैस स्टोव साफ़ करने में ही नहीं, मैं पूरी किचन को साफ़ करूँगी। क्या क्या मैं साफ़ करूँगी वो भी आपको मैं बताऊँगी। तो ये बर्नर है जो मैं साफ़ कर ले रही हूँ ब्रश से, तो ब्रश मैं ये इस तरह के टिप्स में काम लेती हूँ, तो उसी के लिए मैंने यूज ले रखी है अलग से एक। तो ये बर्नर ब्रश के से अच्छे से साफ़ कर लेंगे। इससे होता क्या है कि इसके छिद्र है ना अच्छे से साफ़ हो जाएंगे और हम ऐसे नहीं कि बिल्कुल इसको चमका ही देंगे, बर्नर को चमकाना नहीं है, बस हमने अंदर तक इसको क्लीन करना है ताकि इसमें कार्बन जम जाता है वो साफ़ हो जाए। ज़्यादा चमकाने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि जब हम इसको यूज़ लेते हैं तो तुरंत काले ही हो जाते हैं। तो इतनी मेहनत करना कोई ज़रूरी नहीं है। और इसके जो छिद्र होते हैं ना बर्नर के, वो बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो जाने चाहिए, इसके अंदर जो कार्बन जमा होता है वो अच्छे से साफ़ हो जाना चाहिए। अब मैं इनको अच्छे से धो लूँगी। तो देखिए गाइस, मैंने धो लिए हैं। अब ये मेरे बर्नर बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो चुके हैं और फिर बाद में अब इसमें बिल्कुल भी छिद्र जाम नहीं है। अब मैं अब क्या करने वाली हूँ, इसमें मैं पीतल के और तांबे के बर्तन साफ़ कर सकती हूँ। मैं तांबे के बर्तन इसमें साफ़ कर रही हूँ। लोटा हो गया और बोतल हो गई और इस तरह से रामझारा हो गई, ये मैं साफ़ करूँगी। तो ये घंटे को मैंने थोड़ी देर के लिए इस तरह से डिप किया है, जिसमें देख सकते हो गाइस इसका कलर किस तरह से निकलने लगा, बिल्कुल साफ़ होने लगा है। तो इसके अंदर जो नींबू है ना, वो नींबू है जो बॉईल हो गए और इस तरह से सॉफ्ट से हो गए हैं, तो उसी के द्वारा मैं मसल मसल के इसको साफ़ कर दूंगी। और मैं कोई ज़्यादा मेहनत इसमें नहीं करने वाली, बिल्कुल कम मेहनत में ही हमारे ये बिल्कुल चमक उठेंगे जो तांबे के बर्तन हैं। तो तांबे के जितने भी बर्तन हैं ना, वो आप इस तरीके से साफ़ कर सकते हो। और मैं इस पानी को एक ही काम नहीं लेने वाली, बहुत काम में लेने वाली हूँ। और ये नींबू के छिलके हमारे कितने काम आ गए हैं। जैसे आप साबुत नींबू लेते उसका रस निकालते तो वेस्टेज में ही जाता है, और ये छिलके तो हम वेस्ट समझ के ऐसे फेंक देते हैं, तो इनको फेंके ना, ये बहुत ही अच्छा सा सॉल्यूशन बन के रेडी हो जाता है। और ये पीताम्बरी से हम इन्हों को बर्तनों को साफ़ करते हैं, तो पीताम्बरी आप मार्केट से लेके आते हो तो बिना पीताम्बरी के किस तरह से हमारे बर्तन चमक गए तांबे के बर्तन। तो इस तरीके से आप तांबे के बर्तन भी साफ़ कर सकते हो। अब मैं क्या करने वाली हूँ, ये जो किचन की टाइल्स है ना, उनको साफ़ करने वाली हूँ। तो मैं पूरी किचन को खाली कर दिया है मैंने।
और अब मैं किचन की टाइल्स को साफ़ करूँगी। तो आप किचन की टाइल्स को साफ़ करोगे ना तो किचन की टाइल्स है ना एक तरह से दमकने लगेगी। आप साफ़ करने के बाद में देखिएगा आपका किचन का जो आ, बिल्कुल जो गंदा गंदा सा दिखाई दे रहा था ना वो बिल्कुल अच्छे से आपकी किचन इतने अच्छे से शाइनिंग करने लगेगी, आपको बहुत ही अच्छा फीलिंग आएगी। तो ये मैं पूरा इससे धुलने वाली हूँ, किचन की टाइल्स धुलूँगी, नीचे की परस धुलूँगी, स्लैब धुलूँगी, ये सब कुछ इससे धुल दूँगी। अब बस बस मल्टीपर्पज़ से काम आ जाएगा मेरा पूरा सॉल्यूशन जो मैंने बनाया है, इस तरीके से मैं काम लूँगी। तो आप भी अपने किचन को साफ़ करने जा रहे हो तो इस तरीके से साफ़ करिएगा, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और बहुत ही काम आएगा। उम्मीद करती हूँ आपको टिप पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है वह इस तरह से बॉक्स से लेके, ये सूज का बॉक्स था तो इस तरह के बॉक्स को फेंके ना, ये ऑर्गेनाइज के रूप में बहुत ही अच्छे से काम आता है। तो एक मैं बहुत ही अच्छा सा ऑर्गेनाइज बना रही हूँ गैस, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। किचन की सफाई करने के बाद में हमें इस तरह के ऑर्गेनाइजर की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। तो गैस आप पूरा वीडियो में बने रहिएगा और आपको थोड़ा भी मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को भी लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। लाइक करने से कुछ नहीं मिलता, हम थोड़े मोटिवेट होते हैं, मोटिवेट होकर और अच्छी अच्छी वीडियो आपके साथ शेयर करते हैं। अब इस तरीके से लंबाई से मैं मैंने ऊपर ऊपर का हटा दिया है, बस कट कर दिया और लंबाई से मैं रखा है। और इस तरह का वॉलपेपर ले लेना है। मेरे पास वॉलपेपर था तो मैं यूज ले रही हूँ, यदि आपके पास वॉलपेपर नहीं है तो आप सादा सिंपल इस तरह से भी इसको यूज ले सकते हो। तो मैं क्या यूज लेने वाली हूँ तो आपको आगे पता चलने वाला है। तो ये वॉलपेपर मैंने लग, लगाने के लिए मैंने इसका अंदर का निकाल लिया स्टिकर और उसको निकाल लिया है। अब मैं इसको चिपकाने वाली हूँ। तो गाइस वो इस वॉलपेपर में हुआ क्या, मैं मीशो से मंगवाई थी इसको, तो ये आया था मेरे, ज़्यादा महंगा नहीं आया था, फोर्टी नाइन में ही पूरा बंडल आया था इसका। तो ये क्या है कि चिपक नहीं रहा था अच्छे से मेरे, तो इसको चिपकाने के लिए इसमें मैंने टेप यूज़ ली है। यदि आप इसका चिपक नहीं रहा तो सेलो टेप ले ले लीजिएगा, मेरे पास सेलो टेप नहीं थी, सेलो टेप नहीं होती है ना तो दिखने लगती है, तो मैंने ब्लैक टेप यूज़ ली थी। तो इस तरह से आप इसको चिपका लीजिएगा, तो इससे क्या होता है कि लुक अच्छा आता है। जो हम ऑर्गेनाइजर बना के रखते हैं ना उससे लुक अच्छा आता है। तो इसको मैंने चिपका लिया, पर अच्छे से चिपका नहीं, तो फिर मैंने टेप से, ब्लैक टेप थी उससे चिपकाया, तो उससे भी थोड़ा लुक अच्छा आया था। लेकिन जो सेलो टेप होगी ना उससे और भी अच्छा लुक आएगा। और फिर मैंने एक स्टिकर लगा दिया, तो आपके पास स्टिकर हो तो लगा दीजिएगा, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं। इससे बहुत ही अच्छा सा हमारा ऑर्गेनाइजर दिख रहा है, बहुत ही सुंदर सा लग रहा है। अब मैं इसमें क्या रखने वाली हूँ वो आपको मैं बताने वाली हूँ। तो ये हमारा बहुत ही अच्छा सा एक तो शूज़ जो हम रखते थे वो इसमें मैं इसको फेंकी नहीं, ये डिब्बे बहुत ही काम आते हैं। तो इस तरह के चप्पल शूज़ ये आते हैं, ऐसे डिब्बे रखने चाहिए, बहुत ही काम आते हैं। तो ये मैं क्या करूँगी, ट्रे रखूँगी। तो ट्रे हम ऐसे रखते हैं तो ये फिसल के इस तरह से गिर जाती है।
सभी के साथ होता होगा गैस, इस तरह से फिसल के गिर जाती है ना तो फिर टूट भी सकती है हमारी और बार बार की में गिरती रहती है और डिस्टर्ब होते रहते हैं और अच्छे से फिर वो अच्छे से क्या है कि ऑर्गेनाइज हुई नहीं दिखती है, बिखरी बिखरी दिखती है तो स्पेस भी लेती है, बिखरा बिखरा किचन भी अच्छा नहीं लगता है। तो इस तरह की ऑर्गेनाइज बना के और फिर बाद में उसमें आप रखोगे, ट्रे को रखो या इसमें प्लेटें भी रख सकते हो, जो आप खाने की प्लेटें होती है ना क्रॉकरी की, वो भी रख सकते हो। तो दिखने में बहुत ही अच्छी लगती है। तो इस तरह का ऑर्गेनाइज आप बनाइएगा और आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। उम्मीद करती हूँ आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। किचन की सफाई आपने कर ली होगी तो अपने किचन को इस तरह से डेकोरेट करने में आप सभी लगे होंगे। तो इस तरह से आप एक छोटा सा ऑर्गेनाइज बना के रखिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। अब नेक्स्ट ऑर्गेनाइज मैं बता रही हूँ वो है इस तरह के, ये मेरे इसमें ड्राई फ्रूट्स आए थे, ड्राई फ्रूट्स आए थे। तो इस तरह के जो इसके साथ आते हैं ना, ये भी बड़े सुंदर आते हैं, इनमें ड्राई फ्रूट आते हैं, उनके साथ भी बहुत ही सुंदर सुंदर प्लेटें आती है, किसी के किसी के डिब्बे आते हैं। तो इसमें मैं क्या रखने वाली हूँ, मसाले, किचन के जो मसाले होते हैं ना, हम किचन में यूज लेते हैं, वो मसाले मैं इसमें रख दूँगी। तो ये खुल खोलने के बाद में बंद नहीं होते, हमें टेप लगानी पड़ती है। तो ये मेरे बहुत ही अच्छे से काम आने वाला है, तो मैं इसमें रखने वाली हूँ। इस तरह के आपके पास भी आए ना इस तरह के डिब्बे तो कभी भी फेंके नहीं, बहुत ही काम के होते हैं और ये दिखने में भी अच्छे लगते हैं और हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा काम के वो होते हैं। तो ये सभी मसाले के डिब्बे मैंने इसमें रख दिए हैं। तो इसको अब मैं क्या करूँगी, इसके ऊपर एक नेट भी, नेट वाला कपड़ा भी लगा हुआ था, तो इस तरह से हम बंद कर रहे हैं ना तो बंद नहीं हो रहे हैं। तो ये ने, नेट का कपड़ा सा लगा हुआ था इसी के साथ। तो अब मैं इसको इसमें बंद कर दूँगी, बंद करके अब इसको रख देंगे। तो इससे होगा क्या कि हाँ, इसमें धूल मिट्टी नहीं जाएगी हमारे मसालों के डिब्बों में। तो आप इसको फ्रिज में रखिए या बाहर रखिए, आपके मसाले के डिब्बे बिल्कुल सेफ रहेंगे। आप काम लोगे तो रबर बैंड से बांध दीजिए, फिर खोल लीजिए। तो उम्मीद करती हूँ ये दोनों ऑर्गेनाइजर आपको बड़े ही पसंद आए होंगे। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब है नेक्स्ट टिप है, वो है लिपस्टिक किससे लेके। तो आजकल कई तरह की ऐसी लिपस्टिक आने लगी है कि होठों पे लगा लेते हैं ना, उसके बाद में निकलती नहीं है। जब हम निकालने जाते हैं ना तो निकलती नहीं है, मतलब लॉन्ग लास्टिक वाली लिपस्टिक होती है ना, वो निकलती नहीं है। तो ऐसे हम जैसे लिप मेकअप रिमूवर लाते हैं उसी से निकलती है। तो आपको मेकअप रिमूवर लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको सिंपली किससे हटाना है वो बताती हूँ। तो आपको लेना है नारियल तेल यानी कोकोनट ऑयल, और फिर बाद में कॉटन का कपड़ा ले लीजिए, टिश्यू पेपर ले लीजिए और उसके लगा लीजिए थोड़ा सा ऑयल और फिर हटा लीजिए। बड़े आराम से आपके होठों पे से हट जाएगी लिपस्टिक और आपका होठ भी मॉइस्चर बने रहेंगे, ऐसे नहीं कि बिल्कुल ड्राई ड्राई से होठ हो गए। तो उम्मीद करती हूँ छोटी सी टिप है लेकिन बहुत ही काम आएगी। अब है नेक्स्ट टिप है वो है बोतल से लेके।
ये छोटी सी बोतल है लेकिन बहुत ही काम की है हमारे लिए। तो छोटी छोटी बोतल है ना, हम फेंक देते हैं अक्सर। तो गाइस ऐसी बोतलों को कभी भी ना फेंके, बहुत ही ज़्यादा काम आती है हमारे। तो इस बोतल का मैं क्या करने वाली हूँ, सबसे पहले तो आगे का भाग से इसको कट करूँगी और फिर इसकी छोटी छोटी सी मैं स्ट्रिप कट कर लूँगी, यानी रिंग जैसी कट कर लूँगी। तो जहाँ इसकी रिंग जैसे निशान बने हुए हैं ना, वैसी रिंग इसकी निकाल लूँगी। तो पानी की बोतलें बहुत सारी आती है, तो इस तरह से निशान बना होता है ना पूरी रिंग जैसे, तो उस पर आप ये आराम से बराबर मात्रा में भी कट हो जाएगी। ऐसे नहीं कि कोई छोटी रिंग कोई बड़ी रिंग ऐसे भी नहीं होएगी। तो इस तरह की रिंग आपकी बड़े आराम से निकल जाएगी। इस तरह की बोतल लीजिएगा, उसकी बहुत ही अच्छे से कट जाएगी रिंग। तो लास्ट का कट नहीं रहा था और मैंने गर्म करके नाइफ़ को फिर ही कट किया है। तो ये बेकार सा नाइफ़ है, इसको मैं ऐसे कामों में यूज़ लेती हूँ। तो ये हमारी बहुत सारी रिंग निकल के आ गई है और ये ऊपर का हिस्सा ना उसको भी ना फेंके, बहुत ही काम आता है। इसमें छोटी मोटी चीज़ें आप रख सकते हो जो मतलब आपकी खो सकती है, रिंग रख सकते हो, चैन रख सकते हो, यानी किचन में रख लीजिए, या छोटे छोटे जैसे बटन्स होते हैं या छोटी छोटी कई चीज़ें हमारी ऐसी होती है, वो ऐसी चीज़ों में रख सकते हो और इसका ढक्कन भी हमारे काम आता ही है। तो ये रिंग्स मैं किस तरह से यूज़ लेने वाली हूँ, इससे हमारे ढेर सारे कपड़े हम ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। वो किस तरह से मैं ऑर्गेनाइज करने वाली हूँ आपको बताती हूँ, चलिए। तो आपके जैसे कई एक ही कमरा होता है कई के पास, ऐसे नहीं है कि आपके वो बड़ा सारा घर है वैसा हो, हर किसी के पास नहीं होता भाई। तो छोटा सा स्पेस हो, उसमें इस तरह से आपको कपड़े भी रख, उस घर में आपको मंदिर भी है, कपड़े भी रखने हैं, सब कुछ उसी में ही रखना है। तो इसके लिए आप ये हैंगर लगा के रखते हो, उसे हैंगर पे आप इस तरह से एक हैंगर ले लीजिए और फिर बाद में ये स्ट्रिप किटिंग की है ना आपने बोतल में से, वो हैंगर के लगा दीजिए। इस तरह से हैंगर के लगा के दूसरा हैंगर हैंग कर दीजिए। तो स्टेप बाय स्टेप इस तरह से आप इसको लगा सकते हो। तो इससे क्या होगा कि आप एक ही जगह, एक ही जगह आप ढेर सारी साड़ियाँ हैंग कर सकते हो। तो इस तरीके से हैंग कर दीजिए, ढेर सारी साड़ियाँ आप हैंग करके रख सकते हो और इसके ऊपर आप टी शर्ट पहना दीजिए। दूसरा टिप्स मैं साथ ही साथ बता दे रही हूँ, यदि आपके कपड़े गंदे हो रहे हैं, बाहर हैंग कर रहे हैं, तो बड़ी सी टी शर्ट आती है वो पहना दीजिए पूरे इस तरह से हैंगर को, और आपकी जो क्या है कि साड़ी आना बिल्कुल साफ़ सुथरी रहेगी, कभी गंदी भी नहीं रहेगी। बाहर भी आप इस तरह से हैंग कर रहे हो तो आपकी साड़ियाँ गंदी नहीं होएगी। तो उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी टिप है लेकिन बड़े काम की, एक बोतल से ही हम बहुत ढेर सारे कपड़े हैंग कर सकते हैं। चाहे आप शर्ट पैंट एक साथ इस तरह से हैंगर पे रखिए और हैंग करिए। तो इस तरह से कई सारे आपको मैंने टिप्स एंड ट्रिक्स बताए हैं। कौन सा टिप्स सबसे ज़्यादा बेस्ट लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरा वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करने में कंजूसी मत करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। और ये वीडियो मेरा कौन से देश, कौन से शहर, कौन से गांव से देख रहे हो ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं रीड कर सकूँ आपके कमेंट को और फील कर सकूँ कि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ तक देखा जा रहा है, कहाँ कहाँ तक पहुँचा जा रहा है। तो उम्मीद करती हूँ मेरा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टिप्स एंड ट्रिक के साथ। तो बाय एंड टेक केयर।